फ़ोन पे से अपना bank statement kaise nikale. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यदि आपके पास भी एक्सिस का बैंक है या फिर स्टेट बैंक है या फिर आपके पास यहाँ पे केनरा या फिर आपके पास एच डी एफ सी कोई सा भी बैंक अकाउंट है जिसमें आप जो यहाँ पे पेमेंट करते हो, जो पेमेंट की जो स्टेटमेंट होती है उसको डाउनलोड करना चाहते हो, यानी कि उसको चेक करना चाहते हो स्टेटमेंट को बिना बैंक गए, आप यहाँ पे बिल्कुल आसानी से किसी भी फ़ोन में जो अपनी यहाँ पे phonepe Se bank का यहाँ पे स्टेटमेंट निकाल सकते हो। कैसे आपको निकालना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, इस चैनल पे नहीं हो तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप जो है फ़ोन पे से अपना स्टेटमेंट कैसे निकाल सकते हो। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दो तरीके बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना है। उसके बाद इन दोनों तरीके से आप अपने यहाँ पे जो है ईजिली फ़ोन पे से अपना जो यहाँ पे फ़ोन पे का यहाँ पे जो बैंक यहाँ पे स्टेटमेंट्स आप आसानी से निकाल पाओगे। सबसे पहला तरीका है आपको फ़ोन पे एप्लीकेशन ओपन करनी है इस तरीके से, जैसे यहाँ पे मैंने ओपन किया है। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड ऊपर यहाँ पे इस तरीके से प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद हल्का सा स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे फ़ोन पे अकाउंट एग्रीगेटर, तो यहाँ पे देख सकते हो ये वाला है फ़ोन पे अकाउंट एग्रीगेटर। ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पे जो इस तरीके से ये ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले बताएगा रजिस्टर आपको करना है अपने फ़ोन नंबर से, जो आपका फ़ोन नंबर है ना उससे आपको यहाँ पे रजिस्टर कर लेना है। अब मैं यहाँ पे कर लेता हूँ अपने फ़ोन से रजिस्टर। ठीक है, अब यहाँ पे आपको जो आपका फ़ोन पे का जो नंबर है ना उसी नंबर को यहाँ पे देके आपको यहाँ से रजिस्टर कर लेना है। आप यहाँ पे सबसे पहले आपका वही फ़ोन नंबर आपको एंटर करना है जो आपका फ़ोन पे में लॉगिन रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके फ़ोन में एक ओटीपी आ जाएगा, तो थोड़ा सा वेट करना है, आपका यहाँ पे ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके बाद आपको कुछ भी यहाँ पे नहीं करना है, जैसे आपका यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे फिल हो जाएगा, यहाँ पे आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका रजिस्टर सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे सेलेक्ट बैंक का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे काफ़ी सारे आपको बैंक्स देखने को मिलेंगे। आपको क्या करना होगा, सिंपल है, आपको यहाँ पे सर्च बार के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपका जो भी बैंक अकाउंट है ना वही आपको यहाँ पे सर्च करना है। ठीक है, आपका एस बी आई है, पंजाब है, योनो एस बी आई या फिर कोई सा भी आपका यहाँ पे जो है ना बैंक अकाउंट है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ठीक है, आपका कौन सा बैंक अकाउंट है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से बताएगा सर्चिंग फॉर बैंक अकाउंट। अगर आपको यहाँ पे सर्च करते समय इस तरीके से आ जाएगा sorry we could not find your bank account, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एक बार फिर से आपको क्लिक करना है। अगर यहाँ पे फिर से आप एक बार से क्लिक करते हो फिर भी आपका यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे शो नहीं करता है, तो आपको क्या करना होगा, सिंपल यहाँ से बैक आ जाना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ ये जो है ना कुछ कुछ लिमिटेड बैंक्स के लिए ही है। ठीक है, कुछ कुछ बैंक्स के लिए है, कुछ कुछ बैंक्स के लिए यहाँ पे ये जो है देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो आपका जो भी बैंक है यहाँ पे आपको सर्च करके नोटिफाई करना है, तो ये आपका नोटिफाई हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद मैं अभी आपको यहाँ पे दूसरा तरीका बताता हूँ। अब दूसरा तरीका बताता हूँ जिससे आप जो है ना अपना कोई भी बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से, ठीक है। उसके लिए क्या करना होगा, सिंपल है, आपको जो है ना यहाँ पे अपने फ़ोन पे के अंदर जो है ना यहाँ पे आपको जो हिस्ट्री का एक ऑप्शन मिलता है, जो पेमेंट वगैरह करते हो उसमें आपको एक हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आपको यहाँ पे सिंपली हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पर आपको जो है क्या करना है, देखो हिस्ट्री के ऑप्शन में आपको क्लिक करने के बाद लेफ्ट साइड कॉर्नर में मिलेगा इस तरीके से, ये देख सकते हो ना डाउनलोड स्टेटमेंट, आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है आ, कितने साल पुरानी आपको जो आपकी चाहिए, आपको कितना महीना पुराना है आपका यहाँ पे जो है सारा आप यहाँ पे स्टेटमेंट ले सकते हो, ठीक है। आप अपने हिसाब से किस डेट की चाहिए, किस दिन की चाहिए, आप अपने हिसाब से यहाँ पे कस्टमाइज डेट आप यहाँ पे लिख दो, आपको कौन सी डेट की चाहिए, किस साल की चाहिए, आप यहाँ से इस तरीके से आप जो है ना निकाल सकते हो, ठीक है। यदि कि आपको यहाँ पे एक महीने पुरानी चाहिए या फिर तीन महीने पुरानी चाहिए तो नाइन्टी डेज़ के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थर्टी डेज़ का ले लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जो आपकी डेट है, जिस डेट का आपका स्टेटमेंट चाहिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखो इस तरीके से जो है ना आपको देखने को मिलेगा स्टेटमेंट डाउनलोडेड। तो आपको यहाँ पे व्यू स्टेटमेंट का ऑप्शन दिया जाएगा, यहाँ पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको इस तरीके से जो है पीडीएफ को सेलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पे देखो देख सकते हो यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ ये मेरा जो है ना सारा बैंक का स्टेटमेंट है, आप देख सकते हो लाइव यहाँ पे इस तरीके से जो है मेरा सारा बैंक का स्टेटमेंट है। ये ये मैं आपको दिखा नहीं सकता, ठीक है। ये मेरा जो है पर्सनली है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सारा आपका बैंक का स्टेटमेंट। आप इसको चाहे तो यहाँ से जो है ना जूम करके भी देख सकते हो, ठीक है, इसको जूम करके भी देख सकते हो। फिर भी ये हमारी जो है प्राइवेसी है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखो मेरा सारा स्टेटमेंट दिखा रहा है, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पे आपको जो है पेमेंट दिखाएगा, कितना आपका अमाउंट था, सारा कुछ आपको जो है ना इस तरीके से आपका बैंक का स्टेटमेंट दिखाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपना बैंक का स्टेटमेंट चेक कर सकते हो, किस डेट पे किए थे, सारा कुछ आपको डिटेल देखने को मिलेगा इस तरीके से, ठीक है। वीडियो हेल्पफुल लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं दोस्तों।